नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक फ्रेश और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों आज मैं आपके लिए कुछ नया लाया हूं। दोस्तों आप देखेंगे कि आखिरकार छत के ऊपर में down slab किस तरह से banaya jata hai। आखिरकार first floor, second floor, third floor, मतलब कि ग्राउंड फ्लोर के ऊपर जितना भी दोस्तों आप फ्लोर ऊपर बढ़ते जाएंगे सभी में इस तरीके के down slab बनाने काफ़ी ज़रूरी होते हैं। लेकिन बावजूद इसके अभी भी दोस्तों बहुत सारे एरियाज़ में देखा जाता है कि down slab के बारे में लोगों के पास जानकारी के अभाव के कारण दोस्तों इस तरीके के down slab का निर्माण नहीं करवाया जाता है। दोस्तों अब जान लीजिए, बहुत से लोग चौंक रहे होंगे कि आखिरकार ये छत है और छत के बीच में गड्ढा करके पानी भरना कौन सी समझदारी वाली बात है। तो दोस्तों ये है down slab, ठीक है, और इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद बताऊंगा कि इसको किस तरह से बनाते हैं, मतलब सिंगल वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। और इसी तरीके के जानकारी के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। दोस्तों इसका नाम है down slab, ठीक है। जो नॉर्मल स्लैब होते हैं, आप ध्यान दीजिएगा, वो क्या होता है कि जो हमारा बीम लगता है दोस्तों उसके ऊपरी हिस्सा में banaya jata hai। Down slab नाम इसलिए है दोस्तों चूंकि ये बीम के निचला हिस्सा में बनाया गया है। आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन लग रहा होगा, मैं आपको प्रैक्टिकली समझाऊंगा, पूरी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं आखिरकार इस down slab की आवश्यकता हमें क्यों पड़ी है। आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एक bathroom banaya जा रहा है। अगर इसके डायमेंशन की बात कर लेते हैं दोस्तों तो साढ़े चार फीट ये bathroom चौड़ा है और लंबाई की बात कर लेते हैं तो साढ़े सात फीट ये bathroom लंबा बनाया जा रहा है। और जितना दूर में bathroom है दोस्तों उतना दूर में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे down slab बनाया गया है। तो अब इसकी कारण दोस्तों ये है, चूँकि नॉर्मल जो आप स्लैब कास्टिंग करते हैं, छत की ढलाई करवाते हैं और उसके ऊपर जब bathroom बनाने जाते हैं दोस्तों तो आपको पाइप फिटिंग्स के लिए जो बेंड वगैरह नीचे लगता है, सीट के नीचे जो बेंड वगैरह लगता है, उसको लगाने के लिए दोस्तों हमें सात से आठ इंच की आवश्यकता पड़ती है। अब वो क्या होता है दोस्तों, चूंकि बेंड है उसके ऊपर में लगता है, उसके बाद ही आपका सीट लगेगा दोस्तों। तो इस तरह से आपका जो छत है, आपका जो यूं कहें कि bathroom है दोस्तों, बाकी घर से दोस्तों सात से आठ इंच दोस्तों लगभग लगभग दस इंच के करीब में वो ऊपर हो जाता है। इस तरह से दिक्कत क्या आती है दोस्तों कि वास्तु के अनुसार भी और ऐसे भी देखा जाए दोस्तों, लॉजिकली भी देखा जाए तो जहाँ पे पानी वाला जगह है दोस्तों वो हमारे नॉर्मल फ्लोर से थोड़ा सा एक आध इंच दोस्तों नीचे होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि बाकी घर से पानी वाला जगह ही ऊपर है दोस्तों। ये लॉजिकली भी सही नहीं है और साथ ही साथ दोस्तों वास्तु के अनुसार भी सही नहीं है। तो इस कारण एक तरीका निकाला गया है। आप देख सकते हैं इसकी ऊंचाई दोस्तों आठ इंच रखी गई है। आप समझ लीजिए कि इसको बनाया किस तरह से जा रहा है या फिर किस तरह से इसको banaya jata hai। आप देख सकते हैं दोस्तों बीम है और down slab के चारों तरफ बीम आएगा, इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। Down slab के चारों तरफ बीम आएगा, एक नॉर्मल सा बीम रहता है दोस्तों, जो हमारा नॉर्मल जो स्लैब रहता है उसकी कास्टिंग करते हैं तो क्या होता है कि मान लीजिए पाँच इंच का हमें अगर ढलाई करवाना है तो जो बीम होता है दोस्तों, जो नॉर्मल बीम होता है, उससे ऊपरी हिस्सा को लेकर के दोस्तों उससे पाँच इंच नीचे तक दोस्तों ढलाई किया जाता है स्लैब का। चूँकि ये down slab है, ये डाउन में रहेगा, इस कारण दोस्तों इसका निर्माण देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये बीम के निचला हिस्सा में ढलाई किया गया है। बहुत अगर आपको डिटेल में जानकारी चाहिए, लाइव साइट दोस्तों वीडियो चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पे है, आप जा कर के इस चीज़ को भी देख सकते हैं। और इस तरह के रेगुलर बेसिस पे दोस्तों अगर आप जानकारी चाहते हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो आपने देखा down slab क्या होता है, बहुत से इसको sunken भी बोलते हैं, sunken भी इसका नाम है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। down slab भी इसका नाम है दोस्तों, चूँकि ये स्लैब से थोड़ा नीचे रहता है, डाउन में दोस्तों स्लैब कास्टिंग होती है, इसलिए इसका नाम down slab है। तो जो फ्रेशर इंजीनियर भी दोस्तों वो भी इस चीज़ से बहुत कुछ सीख सकते हैं और प्रैक्टिकल नॉलेज दोस्तों गेन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके काम की होगी। और मैं तो यही सजेस्ट करूँगा, अगर आप first floor पे, सेकंड फ्लोर पे अगर आप घर बनवा रहे हैं दोस्तों, तो आपको इस तरीके के down slab का इस्तेमाल अपने घर में करवाना चाहिए। फ़ायदे और नुकसान वीडियो में बताए गए जो पॉइंट्स है दोस्तों, उसके अनुसार आप तय कर सकते हैं कि आपको क्या लाभ लेना है या फिर लाभ इसको नहीं लेना है। तो फिर मिलते हैं, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।